आरे variants और जानेंगी इनके prices and compare करेंगे इस car को इसी की company की car बलेनों के साथ इस वीडियो में हम इस car को बलेनों के साथ compare इसलिए कर रहे हैं कि कहीं न कहीं इसके कुछ pricing clash हो रही है बलेनों के साथ and हो सकता है कि ये car आपके लिए एक better option हो बलेनों के comparison इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल में नए है तो प्ली सब्सक्राइब तो इस कार में आपको टोटल पाइफ प्लस जीटा एन अलफा इसमें से आपको इसके सिग्मा एंड डेल्टा वेरियंट वेरियंट 1.2 लिटर नैचरली एस्परिटे इंजर में में देखने को मिलेंगे अन बात की जाए इसके जीटा नम्फा वेरियंट पी तो ये आपको वन लेंडर टर्बो चारल्ज deve AI हो में बात की इसके 1L turbo charge engine की तो इसका 1L turbo charge engine start होता है Delta Plus variant के साथ जो आपको cost करेगा 9.7 lakh वहीं बात करें इसके Zeta variant की तो ये आपको cost करेगा 10.55 lakh यहीं पे आपको 6-gear transmission को option में मिलता है इसके Zeta variant पे जो आपको cost करेगा 12 lakh बात करें इसके Alpha manual variant की वो आपको cost करेगा 11.4 lakh वहीं पे इसका automatic variant alpha का आपको cost करेगा 12.9 lakh वहीं ये car आपको 2 dual tone option के साथ आती है, एक manual एक automatic इसका manual dual tone option आपको cost करेगा 11.6 lakh and वहीं इसका automatic dual tone option आपको cost करेगा 13.12 lakh तो आपको कैसे लगे इस crossover की pricing वैसे तो हम इसकी crossover ही कहेंगे बट मारूती इसको SUV कहता है तो आपको इसके pricing कैसे लगे आप मुझे comment section ने बता सकते हैं compare कर रहे हैं बलेनो के साथ अगर आप compare करें बलेनो के साथ इससे तो कौन सा आपके लिए एक better option हो सकता है guys जैसा आप हुमारी screen पे देख रहे होंगे बलेनो और फ्रॉंग्स के वेरिंट में company ने 70-80,000 का रिप्रेंस रखा है फ्रॉंग्स का बेस मोडल स्टार्ट होता है 7.46 लैक से वहीं बलेनो का बेस वेरिंट स्टार्ट होता है 6.61 लैक से बात की जाए दोनों के बेस वेरिंट के features की तो दोनों के बेस मेंट में आपको same features पिलते हैं features में कोई differentiation नहीं रखा गया है same features दोनों कार में offer की जाते हैं फ्रॉंग्स में जो आपको नया मिलेगा वो मिलेगा इसका look जो crossover design के साथ ये car launch की गई है काफी refreshing लग रहा है साथी साथ आपको इसमें high ground clearance मिलेगी and एक अच्छी visibility बाकी features wise interior wise car almost same रखी गई है